जय हिंद। Jpsc प्रारंभिक परीक्षा संपन्न होने के बाद लोगों के मन में एक ही प्रश्न है कि Jpsc प्रारंभिक परीक्षा की कटअप कितनी जाएगी। इसके अलावा उनके मन में एक और प्रश्न है कि इस बार एग्जाम का जो लेवल था वो विगत Jpsc के तुलना में अलग था। हाँ, ये कहा जा सकता है कि विगत Jpsc प्रारंभिक परीक्षा की तुलना में इस वर्ष का जो आपके Jpsc का एग्जाम था उनकी लेवल कुछ अलग थी। हाँ, कुछ ऐसे 10-12 प्रश्न थे जो आपसे नहीं बनते। मार्केट के अगर आप कोई भी बुक को पढ़ लेते तो उसमें वो डाटा नहीं दिया गया था, वो चीज़ें नहीं दिया गया था जो आपके एग्जाम में पूछे गए थे। हाँ, 10-12 क्वेश्चन के बाद अगर आपसे नहीं बनते हैं तो वो आपकी गलती है। गलती ये होती है, जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया था, अगर आप कहीं कोचिंग ज्वाइन करते हैं या आप वीडियो के माध्यम से पढ़ते हैं या आप कहीं से पेड कोर्स लिए हैं उससे पढ़ते हैं तो आप पूरी तरह से उन्हीं पे निर्भर रह जाते हैं। अगर आप पेड कोर्स लिए हैं तो वहाँ से आपको पीडीएफ दे दिया जाता है, नोट्स दे दिया जाता है और आप आप जानते हैं कि इनके बाहर से प्रश्न पूछा ही नहीं जाएगा। आप कोचिंग जाते हैं, कोई संस्थान जाते हैं तो फिर उसी तरह से वहाँ आपको नोट्स दे दिया जाता है। आप बाहरी चीज़ों को फिर देखना छोड़ देते हैं, अर्थात आप किताब की सहारा लेना छोड़ देते हैं, जो कि ये आपके अंदर बड़ी गलती होती है। आप किसी के नोट्स को लेते हैं तो आपको वहाँ एक सीमित जानकारी दी जाती है, लेकिन अगर आप वही चीज़ बुक को पढ़ते तो आपके अंदर एक अच्छी समझ आती, लेखन शैली भी एक अच्छ, आपकी जो लेखन शैली होती उसमें भी सुधार आती। तो आप किताब का सहारा लेना छोड़ देते हैं और किसी दूसरे पे निर्भर रह जाते हैं, जिसके कारण आपकी जो इस एग्ज़ाम में यही परिणाम देखने को मिलता है। बाकी क्वेश्चन आपके ठीक थे, 10-12 क्वेश्चन ऐसे थे जो कि आपसे नहीं बनते और किताब भी पढ़ते तो वो चीज़ें आपको वहाँ से नहीं प्राप्त होती। तो ये चीज़ों को आपको सुधारना है। अगर आपको कोई कहता है कि 15 या 20 दिन या एक महीना दो महीना पेड कोर्स मेरा लीजिए, हम आपको Jpsc और jssc जैसे एग्जाम की तैयारी करवा रहे हैं, तो साफ आपको वो पागल बना रहे हैं। आपको समय के साथ आपके अंदर समझ आएगी, किसी को पैसा दे देने से आपके अंदर समझ नहीं आ जाएगी। आप किताब को लगातार पढ़ें, किताब की मदद लें, वीडियो होते हैं, अगर आपको कोई कॉन्सेप्ट की ज़रूरत पड़ती है तो कॉन्सेप्ट वहाँ से मिल जाता है। कुछ चीज़ें समझ नहीं आती, किताब में कुछ ऐसे लैंग्वेज का प्रयोग किया जाता है जो कि आपको समझ नहीं आती, कुछ ऐसे शब्द होते हैं जिसको आपको समझने में परेशानी होती है, तो वहाँ से आप पेड कोर्स का मदद ले सकते हैं या कोई वीडियो का मदद ले सकते हैं, कोई कोचिंग संस्थान का मदद ले सकते हैं। लेकिन ये कहना पूरी तरह से गलत होगा कि हम, हम पूरी तरह से किसी पे निर्भर हैं। आप एक अच्छे लेवल की एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, आपको भी कुछ करने पड़ेंगे। आपको एक अपने अलग से कॉन्सेप्ट निकाल करके अपने से खुद से नोट्स बनाना पड़ेगा, फिर आप एग्जाम में अच्छे कर पाएंगे। हाँ, कभी कभार ऐसा होता है कि आप वीडियो के माध्यम से पीटी एग्जाम निकाल लें, संस्थान के माध्यम से पीटी एग्जाम निकाल लें, लेकिन आप मेंस में ज़रूर फंसिएगा, क्योंकि आपके अंदर वो लेखन शैली नहीं रहेगी। और लगातार अगर आप किताब को पढ़ेंगे तो आपके अंदर वो लेखन शैली आएगी, फिर आप मेंस भी नहीं में फंसेंगे, ना पीटी में फंसेंगे, ना आप इंटरव्यू में फंसेंगे, आपके अंदर बोलने की एक अलग कला आ जाएगी। तो आप किताब की हमेशा प्रयोग जरूर करें। ये चीज़ें हम कई बार आपको वीडियो के माध्यम से बता चुके हैं। अब बात आती है प्रश्न की। तो देखिए, जैसा कि मैंने देख पाया तो आपके पेपर वन सही थे। पेपर वन की बात करें तो पेपर वन में कोई कमी नहीं थी, अच्छी थी। यहाँ आपके झारखंड के भी प्रश्न देखने को मिले हैं, तो पेपर वन में जो झारखंड के प्रश्न थे वो भी सही थे। आपके समझ से, आपके समझ से के बाहर वो क्वेश्चन नहीं थे ना, तो वो पेपर वन, वन आपके लिए सही था। वास्तविक में अगर देखा जाए तो उसमें कोई हार्ड क्वेश्चन दिया भी नहीं गया था। पेपर टू की बात करें तो थोड़ा सा पेपर टू का जो लेवल था वो हाई ज़रूर था, लेकिन वही बोले ना कि अगर आप बुक को पढ़े रहते, जो जो बुक का सहारा लिए हैं वो लगभग क्वेश्चन बना पाए होंगे, अगर हम दस बारह क्वेश्चन की बात नहीं करते हैं तो। ठीक है, यहाँ हम देख पाए कि आपदा प्रबंधन से आपका जो पेपर टू में क्वेश्चन था ही नहीं, लगभग नहीं के बराबर था। वही शिक्षण संस्थान से आपके तीन प्रश्न पूछे जान, जाने की संभावना थी आपके सिलेबस के अनुसार, जिसमें से एक प्रश्न पूछा गया है। तो आपका Jpsc जो आप एग्जाम कंडक्ट करवाया है, आपकी प्रारंभिक परीक्षा हुई है, वो आपके सिलेबस के अनुसार भी नहीं हुई है, आपके सिलेबस के अनुसार भी नहीं हुई है और आपको पढ़ाया गया है सिलेबस के अनुसार। तो ये चीज़ें देखिए कि आप सिलेबस के अनुसार आपकी पढ़ाई नहीं हुई। आइए अब हम लोग कटअप की बात करते हैं। अगर हम लोग विगत Jpsc अर्थात हम लोग पिछले Jpsc प्रारंभिक परीक्षा की कटअप की बात करें तो जनरल और यूबीसी में दो सौ से दो सौ पंद्रह के बीच कटअप थे, लेकिन इस बार हम लोग Jpsc प्रारंभिक परीक्षा की कटअप की बात करें तो इस बार जनरल में दो सौ दस से दो सौ पच्चीस के बीच रहेंगे और ओबीसी में दो सौ पाँच से दो सौ पंद्रह के बीच कटअप रहेंगे। पहले ईडब्ल्यूएस नहीं होता था, अब ईडब्ल्यूएस होता है, जिसमें से Jpsc में इसका कटअप दो सौ दस से दो सौ बीस के बीच रहेंगे। जो पहले का Jpsc प्रारंभिक परीक्षा था उसमें एससी एसटी का जो कटअप था वो एक सौ नब्बे से दो सौ के बीच था, लेकिन इस बार एससी का एक सौ नब्बे से दो सौ के बीच रहेगा और एसटी का एक सौ अस्सी से एक सौ नब्बे के बीच रहेगा।
उम्मीद है ये सारी चीज़ें आपको समझ आई होगी। तो अगर आप Jpsc और jssc जैसे एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आप अच्छे ढंग से मेहनत करें, आप पूरी तरह से किसी दूसरे पर निर्भर ना रहे हैं। अगर आप किसी तरह से पीटी निकाल भी लेते हैं तो मेंस आपसे नहीं निकलेंगे, आपके अंदर वो लेखन शैली नहीं आएगी। कहने का मतलब क्या है कि मैंने आपको बता दिया है पहले ही। तो यही था आपका कटअप। इससे पाँच दस अंक इंक्रीज और डिक्रीज हो सकते हैं, इंक्रीज और डिक्रीज पाँच दस अंक हो सकते हैं, लेकिन ऐसा अनुमान है कि इससे बाहर आपके कटअप नहीं जाएंगे। चलिए दोस्तों, उम्मीद है ये सारी चीज़ें आपको समझ आई होगी और आप इस चीज़ को समझ पाए होंगे। मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। धन्यवाद।